राधे राधे जी, आपका हमारे चैनल में बहुत स्वागत है। तो कैसे हैं आप सब? आज इस वीडियो में हम शारदीय नवरात्रि और माता के नौ स्वरूपों के बारे में जानेंगे। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। बहुत जल्द ही नवरात्रि का शुभारंभ होने जा रहा है। 17 अक्टूबर 2020 को शारदीय नवरात्रि के प्रतिपदा तिथि नवरात्रि का पहला दिन है। इस बार नवरात्रि देर से आरंभ हो रही है, क्योंकि यह वर्ष अधिक मास है। नवरात्रि में देवी दुर्गा के नौ स्वरूपों की विधिवत रूप से पूजा और आराधना की जाती है। नवरात्रि पर देवी दुर्गा नौ दिनों तक स्वर्ग से पृथ्वी पर आती हैं और अपने भक्तों को आशीर्वाद प्रदान करती हैं। नवरात्रि में देवी के नौ रूपों का विशेष महत्व होता है, जिसमें भक्त अलग-अलग मनोकामनाओं के लिए देवी के विभिन्न स्वरूपों की पूजा अर्चना करते हैं। आइए जानते हैं नवरात्रि में देवी के नौ स्वरूपों का महत्व। माँ शैलपुत्री। नवरात्रि के पहले दिन माँ दुर्गा के शैलपुत्री स्वरूप की पूजा की जाती है। इसी दिन घट स्थापना की जाती है। पर्वतराज हिमालय की पुत्री होने से इन्हें शैलपुत्री कहा जाता है। माता के शैलपुत्री स्वरूप की पूजा करने से भक्तों को मनोवांछित फल की प्राप्ति होती है। माँ ब्रह्मचारिणी। माँ का दूसरा स्वरूप ब्रह्मचारिणी का है। इसकी उपासना से साधक को सर्वत्र सिद्धि और विजय की प्राप्ति होती है। माँ ब्रह्मचारिणी का ध्यान लगाने से अच्छे गुण और संयम की भावना मन में विकसित होती है। माँ चंद्रघंटा। नवरात्रि के तीसरे दिन माँ के चंद्रघंटा स्वरूप की आराधना की जाती है। माता का यह तीसरा स्वरूप है। इनकी आराधना से चिरायु, आरोग्य, सुखी और संपन्न होने का वरदान प्राप्त होता है। इसके अलावा प्रेत बाधा से भी मुक्ति मिलती है। माँ कुष्मांडा। नवरात्रि का चौथा दिन माँ कुष्मांडा की आराधना का दिन होता है। देवी कुष्मांडा भक्तों को रोग, शोक और विनाश से मुक्त करके आयु, यश, बल और बुद्धि प्रदान करती हैं। माँ स्कंद माता। स्कंद माता का स्वरूप माँ का पांचवा रूप होता है। स्कंद माता की साधना से आरोग्य, बुद्धिमत्ता तथा ज्ञान की प्राप्ति होती है। विद्या प्राप्ति, अध्ययन, मंत्र एवं साधना की सिद्धि के लिए माँ स्कंद माता का ध्यान करना चाहिए। माँ कात्यायनी। देवी के इस स्वरूप की पूजा करने से शरीर कांतिमान हो जाता है। इनकी आराधना से गृहस्थ जीवन सुखमय रहता है। जिन जातकों का वैवाहिक जीवन सुखी नहीं, वे विशेष रूप से माँ कात्यायनी की उपासना करें। माँ कालरात्रि। देवी का सातवां स्वरूप माँ कालरात्रि का है। माँ कालरात्रि की पूजा से ग्रह बाधा भी दूर होती है। तंत्र सिद्धि प्राप्त करने हेतु इनकी पूजा की जाती है।
माँ महागौरी। नवरात्रि के आठवें दिन माँ महागौरी की पूजा की जाती है। इनकी पूजा से धन, वैभव और सुख शांति की प्राप्ति होती है। ऐसे में नवरात्रि के आठवें दिन धन धान्य और सुख समृद्धि की प्राप्ति के लिए महागौरी की उपासना की जानी चाहिए। माँ सिद्धिदात्री। नवरात्रि के नौवें दिन माँ सिद्धिदात्री की पूजा की जाती है। इनकी उपासना से भक्तों की सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। भक्त इनकी पूजा से यश, बल और धन की प्राप्ति करते हैं। मान सम्मान और यश के लिए माँ सिद्धिदात्री की उपासना विशेष फलदायी है। हम आशा करते हैं कि हमारी यह वीडियो आपके लिए मददगार होगी। तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके बगल में बनी घंटी को ज़रूर दबाएं। और अगर आपको हमारे वीडियो में कोई कमी महसूस होती है तो हमें कमेंट्स में लिखकर ज़रूर बताएं। धन्यवाद।